तो दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Access Academy पर। आज की इस वीडियो में बात करेंगे 12460 शिक्षक भर्ती से जुड़ी हुई बड़ी अपडेट। सोशल मीडिया पर बहुत तेजी से हो रही वायरल खबर, मंडे तक स्कूल आवंटन होगा, इस खबर की सच्चाई के बारे में आप सभी के साथ डिस्कस करेंगे। वहीं CM योगी जी से मुलाकात जल्द स्कूल आवंटन को लेकर के। ओपन टू ऑल रद्द याचिका पर सुनवाई 27 को है और स्कूल आवंटन पर चयनितों के लिए इंपॉर्टेंट सूचना भी है। तो आप सभी से निवेदन है वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखें और प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। जितने भाई बहन चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं आगे की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो आइए साथियों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो और देख लेते हैं 12460 शिक्षक भर्ती से जुड़ी हुई आज की बड़ी अपडेट के बारे में। साथियों आप सभी को बता दें 12460 शिक्षक भर्ती में सभी चयनित साथियों की तरफ से स्कूल आवंटन को लेकर के लगातार प्रयास किया जा रहा है, लेकिन अभी तक जो प्रयासों का परिणाम होना चाहिए था वो निकलकर सामने नहीं आया है। हम लोगों को हर जगह से आश्वासन मिला है, लेकिन दोस्तों अब हम लोगों को आश्वासन नहीं रिजल्ट की जरूरत है, क्योंकि जिस तरीके से विपक्षी हम लोगों पर एक साइकोलॉजिकल प्रेशर बनाने के लिए सोशल मीडिया पर गलत और खबरें और अफवाहें फैलाकर हम लोगों को परेशान करने का प्रयत्न कर रहे हैं, उसका समाधान सिर्फ और सिर्फ है कि विभाग की तरफ से स्कूल आवंटन की स्थिति को लेकर के बिल्कुल क्लियर कट बात कर दी जानी चाहिए। अगर स्कूल आवंटन पर कोई रोक नहीं है तो स्कूल आवंटन की विज्ञप्ति जारी की जाए। अगर विज्ञप्ति जारी करने में किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत है तो उसके लिए भी एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया जाए, यानी स्पष्ट कर दिया जाए विभाग की तरफ से कि 12,460 शिक्षक भर्ती में जो चयनित हुए हैं अभ्यर्थी, उनके स्कूल आवंटन को लेकर के विभाग इतने दिन बाद कार्रवाई सुनिश्चित करेगा, जिससे जो अभ्यर्थी चयनित हैं और मानसिक प्रताड़ना झेल रहे हैं, मानसिक के साथ साथ आर्थिक और सामाजिक इस समय प्रताड़ना उनको बहुत झेलनी पड़ रही है। ये चीजें केवल वही रिलाई कर सकते हैं जो समाज में रहते हैं और इस भर्ती से जुड़े हैं और नियुक्ति पत्र पाने के बाद उनकी क्या दशा है समाज के अंदर, वो खुद ही महसूस कर सकते हैं कि किस कुंठा में उनका जीवन इस समय व्यतीत हो रहा है। तो इसलिए विभाग को, सचिव सर को चाहिए कि स्कूल आवंटन अगर करना है तो एक फिक्स डेट बता दें कि इस डेट के बाद चयनितों का स्कूल आवंटन किया जाएगा। अगर सुप्रीम कोर्ट या किसी भी कारण की वजह से कोई रोक है तो एक स्पष्ट लेटर जारी करें कि 12,460 शिक्षक भर्ती में फर्स्ट और सेकंड काउंसलिंग में जो चयनित अभ्यर्थी हैं उनका स्कूल आवंटन इस कारण से रुका हुआ है और अगले आदेश तक या अगली कार्रवाई सुनिश्चित होने तक स्कूल आवंटन नहीं होगा, जिससे जो चयनित है कम से कम एक चैन की सांस लेकर के अपने जीवन यापन के लिए कुछ भी कर सकते हैं। ये चीजें यहाँ पर क्लियर होनी चाहिए। अब आप सभी को बता दें सोशल मीडिया पे लगातार एक खबर तेजी से वायरल हो रही है कि मंडे तक चयनितों का स्कूल आवंटन कर दिया जाएगा। दोस्तों, आप सभी को बता दें, ऐसी कोई भी अभी ऑफिशियल खबर निकलकर सामने नहीं आई है और अभी तक केवल और केवल ये चीजें सोशल मीडिया पर चल रही हैं। हालाँकि किसी भी टीम के जिम्मेदार व्यक्ति की तरफ से इस बात को अप्रूव नहीं किया गया है, ना ही SCERT की तरफ से इस बात को अप्रूव किया गया है। जब हमने इस खबर की सच्चाई जानने के लिए SCERT संपर्क किया तो वहां से चीजें जो निकलकर सामने आई हैं वो ये हैं कि अभी स्कूल आवंटन को लेकर के ऐसी कोई खबर नहीं है। हालाँकि विभाग जो है स्कूल आवंटन को लेकर के आगे की जो सभी पॉइंट हैं उन पर विचार कर रहा है, लेकिन मंडे तक स्कूल आवंटन को लेकर के कोई भी जानकारी और कोई भी आदेश अभी तक विभाग की तरफ से रेडी नहीं किया गया है और न ही तैयार किया गया है। अगर ये खबरें जो चल रही हैं इन खबरों में सच्चाई है तो बहुत ही बेहतरीन है चयनितों के लिए, और अगर वास्तव में दोस्तों ये केवल और केवल एक सोशल मीडिया की अफवाह या खबर के रूप में है तो कहीं ना कहीं ये निराशाजनक है, क्योंकि इस तरीके से एक ही प्रयास हो सकता है कि जो चयनित हैं वो शांत हो जाएंगे स्कूल आवंटन कर, करने को लेकर के जो अपने प्रयास कर रहे हैं उसको लेकर के, क्योंकि जब उन्हें लगेगा कि अब मंडे तक स्कूल आवंटन हो जाएगा तो वो सोचेंगे अब आगे प्रयास करने की क्या जरूरत है और शांत बैठ जाएंगे। तो सब आप सभी को बता दें, मंडे तक स्कूल आवंटन हो या ना हो, आप सभी को प्रयास करते रहना है। अगर प्रयास करना आपने छोड़ दिया तो ये समझ लीजिए विरोधी आपके जो हैं, जो अचयनित हैं, जो आपको डिस्टर्ब करना चाहते हैं, उनकी 50% जीत आप स्वयं निश्चित कर देंगे। इस बात को आप गांठ बांध लीजिए। तो अभी फिलहाल जो जानकारी निकलकर सामने आई है SCERT से कि मंडे तक स्कूल आवंटन को लेकर के ऑफिशियल रूप से कोई अपडेट अभी नहीं प्राप्त हुआ है और ना ही किसी बड़े जो लीडर हैं, चाहे आपके अर्पित श्रीवास्तव हो, मोहित द्विवेदी हो या उनकी टीम के कोई सदस्य हो या अपने ए, अनूप सिंह भाई हों, किसी की तरफ से इस बात को पुष्ट नहीं किया गया है कि मंडे तक स्कूल आवंटन होगा। अगर हो जाए तो इससे बेहतर कोई बात नहीं है, क्योंकि हम सभी को इंतजार तो स्कूल आवंटन का ही है। लेकिन दोस्तों अभी तक मैंने जो जानकारी प्राप्त की है इस बात को लेकर के, वो अप्रूव नहीं करती है कि मंडे तक स्कूल आवंटन हो जाएगा। इसलिए हम सभी को प्रयास करते रहना है। मंडे हम तो चाहते संडे को हो जाए, सैटरडे को हो जाए, किसी भी दिन हो जाए, लेकिन हो जाए, स्कूल आवंटन जल्द से जल्द हो जाए, इसके लिए प्रयास करते रहना है। तो कुल मिलाकर के इस खबर में अभी कोई सच्चाई नहीं है, आपको प्रयास करते रहना है, संगठित होकर के तभी आगे चीजें बढ़ेंगी और स्कूल आवंटन होगा। अब बात कर लेते हैं CM योगी जी से मुलाकात को लेकर के क्या बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। दोस्तों आप सभी को बता दें, अर्पित श्रीवास्तव की तरफ से लगातार प्रयास किया जा रहा है स्कूल आवंटन को लेकर के, और माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी से मुलाकात के लिए उनकी तरफ से बड़ी पैरवी और प्रयास किया गया है, जिससे जुड़ी हुई अपडेट आप यहाँ पर देख सकते हैं।
यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कि ये एक महंत जी हैं और ये माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी हैं। ये दोनों आपस के बहुत करीबी हैं और इन्हीं महंत जी से आप यहाँ पर देख सकते हैं अर्पित श्रीवास्तव भाई की मुलाकात हो चुकी है। ये महंत जी हैं और अर्पित श्रीवास्तव, इनकी मुलाकात हो चुकी है और इन्होंने माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी से मिलवाने की बात महंत जी के समक्ष रखी है। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कि योगी जी के बहुत ही करीबी हनुमानगढ़ी अयोध्या के महंत श्री बलराम दास जी से आज मैंने आवंटन की बात की। उन्होंने मंगलवार को अयोध्या बुलाया है, बोला है कि जहां बोलो वहां मिलवा दें मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी से, गोरखपुर या लखनऊ, तो मंगलवार को वहीं जाकर उनसे बात करेंगे और उसके बाद माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी से जो है मुलाकात की जाएगी स्कूल आवंटन को लेकर के। और आप सभी को बता दें, जनता दरबार की अपेक्षा अगर उनके लखनऊ आवास पर मुलाकात की जाए तो ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि वहां आप ज्यादा अच्छे से अपनी बातों को उनके समक्ष रख सकेंगे और अपना निवेदन उनके सामने प्रस्तुत कर सकेंगे और उसमें कार्रवाई सुनिश्चित होगी। क्योंकि पूरी उम्मीद है अगर माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने इस मामले को संज्ञान में लिया और त्वरित कार्रवाई के लिए एक्शन आगे बढ़ाया तो जल्द से जल्द स्कूल आवंटन संबंधी दिशा निर्देश जारी हो सकते हैं। और आप सभी को बता दें, ये सरकार आप सभी लोग जान गए होंगे कि ना कोर्ट की ना कचहरी की, केवल चलती है तो बाबा जी की दरबार से। ये चीज आपको ध्यान रखना है और स्कूल आवंटन के लिए प्रयास करते रहना है। माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री संदीप सिंह जी आपके लखनऊ आ चुके हैं, उनसे जल्द से जल्द मुलाकात की जाए और जो उन्होंने आश्वासन दिया था स्कूल आवंटन को लेकर के, उस पर उन्होंने क्या आगे कार्रवाई सुनिश्चित की है उसके बारे में जानकारी प्राप्त की जाए और एक बार फिर से निवेदन किया जाए जल्द से जल्द स्कूल आवंटन को लेकर के। अब बात करते हैं बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती से जुड़ी हुई अगली महत्वपूर्ण अपडेट के बारे में। दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कि ओपन टू ऑल रद्द याचिका पर सुनवाई 27 को क्या है बड़ी अपडेट, उसको देख लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती में second counselling open to all अपनाई गई और उसको रद्द कराने को लेकर के लगातार कोर्ट केसेस फाइल किए गए और उन कोर्ट केसेस की अब लगातार सुनवाई जो है वो लगी हुई है। इसी तरीके से आपको बता दें, ओपन टू ऑल को चैलेंज करने वाली याचिका हाई कोर्ट लखनऊ बेंच में सुनवाई 27 को लगी हुई है और उससे जुड़ी हुई बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। आप सभी लोग यहाँ पर देख सकते हैं उससे जुड़ी हुई ये अपडेट आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये वो याचिका है जो ओपन टू ऑल को चैलेंज कर रही है और लखनऊ हाई कोर्ट बेंच में लगी हुई है। याचिका संख्या यहाँ पर देख सकते हैं पाँच सौ उनचास दो हजार चौबीस है। और इस मामले को आप सभी को बता दें, फर्स्ट हियरिंग इसकी 25 जनवरी को हुई थी और अगली सुनवाई यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं 27 फरवरी 2024 के लिस्टेड इन कोर्ट नंबर 17 और बेंच आईडी तीस पचास एट सीरियल नंबर चार सौ पैंतालीस फॉर एडमिशन के लिए लगी हुई है। मनीष माथुर सर की बेंच में इस मामले को रखा गया है सुनवाई के लिए। मामला एडिशनल में लिस्टेड है, यानी आफ्टर लंच इस मामले की सुनवाई होने वाली है 27 को। अब इसकी सुनवाई की जो हुई थी पिछली, उसका आदेश क्या निकलकर सामने आया था उस पर नजर डाल लेते हैं, वहां से चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं वही याचिका की कोर्ट आर्डर है जिसकी सुनवाई 27 तारीख को लगी है। High court of judiciary at Allahabad Lucknow bench court number 17 और रिट नंबर पाँच सौ उनचास आप दो चौबीस है और यहाँ पिटिशनर सब देख सकते हैं, Anupam Trivedi and ten others के नाम से याचिका ये फाइल की गई है। और इस मामले में आप सभी लोग देख सकते हैं कि माथुर सर की बेंच में इस मामले को सुना गया था और क्या आर्डर था। Here learned counsel for petitioners, learned state counsel for opposite parties number one mister Ranvijay Singh, learned counsel appearing for opposite party number two and mister Rishabh Tripathi, learned counsel appearing for opposite party number three, issue notice to opposite party number four, five and six to returnable at an early date. और आगे देखिए, opposite parties are granted four weeks time to file counter affidavit, यानी पिछली सुनवाई जो इसकी हुई थी पच्चीस एक दो हजार चौबीस को, ठीक है, उसमें यह आदेश निर्गत किया गया था जो विपक्षी पार्टियां हैं जिनको नोटिस इशू किया गया था और उनको चार सप्ताह का समय दिया गया था। यहां पर आप सभी लोग देख सकते हैं काउंटर एफिडेविट फाइल करने को लेकर के। अब देखना यह है कि अगली सुनवाई इसकी सत्रह सॉरी सत्ताईस फरवरी को लगी हुई है, मामला लिस्टेड हो चुका है अलॉन्ग विद सर्विस रिपोर्ट के साथ में। अब इसमें सरकार की तरफ से क्या एफिडेविट फाइल किया जाएगा ये बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाएगा यहाँ से, क्योंकि यहाँ से चीजें जो सरकार रखेगी वही चीजें सुप्रीम कोर्ट के आगे जो है रखने वाली होगी, क्योंकि दोनों जगह मैटर लगभग सेम है। क्योंकि रूप सिंह की याचिका का भी एक ही डिमांड है कि second counselling open to all को रद्द किया जाए और इस याचिका का भी एक ही मांग और डिमांड है कि सुप्रीम जो second counselling open to all कराई गई उसे जो है रद्द किया जाए। तो दोस्तों इस याचिका की सुनवाई से महत्वपूर्ण ये हो जाएगा यहाँ पे कि सरकार का स्टैंड क्या है ये क्लियर हो जाएगा और उससे चीजें आगे स्पष्ट हो जाएंगी बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती में आगे की कार्रवाई को लेकर के। तो ये सुनवाई बहुत ही महत्वपूर्ण है, देखते हैं सुनवाई पर क्या होता है, सत्ताईस को सरकार की तरफ से किस तरीके से इस मामले को टैकल करने का प्रयास किया जाएगा और एफिडेविट जो है वो फाइल किया जाएगा, उससे क्या चीजें निकलकर सामने आएंगी आप सभी को डिस्कस की जाएंगी। वहीं बात कर लेते हैं चयनितों के स्कूल आवंटन को लेकर के क्या महत्वपूर्ण संदेश है आप सभी के लिए। दोस्तों बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती में सभी चयनित भाई बहनों से सिर्फ और सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग इस समय किसी भी तरीके से डिस्टर्ब ना हो, किसी अचयनित की और सोशल मीडिया की अफवाहों से आप सभी को डिस्टर्ब नहीं होना, एकजुट रहना है, संगठित रहना है। और अगर जरूरत पड़े तो पाँच हजार जो चयनित लोग हैं जिनके हाथ में नियुक्ति पत्र है, पाँच हजार के पाँच हजार लोग लखनऊ आकर के संख्या बल के साथ निवेदन करें, चाहे माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी से करें, चाहे सचिव सर से करें या शिक्षा मंत्री, तीनों लोगों से करें, बेहतर होगा। क्योंकि अगर आपका संगठन इस समय एकजुटता दिखा दिया तो आपको उम्मीद करते हैं कि जल्द से जल्द स्कूल आवंटन का आदेश होगा और आप स्कूल आवंटन लेकर के विद्यालयों में अध्यापक के रूप में पहुंचेंगे। लेकिन इसके लिए आप सभी को बता दें, सबसे पहले जो ये शीर्ष शीर्ष नेता लोग हैं, इनके आपस के मनमुटाव खत्म होने चाहिए, आपस के आरोप प्रत्यारोप खत्म होने चाहिए, आपस के मनभेद मतभेद खत्म होने चाहिए, मनभेद खत्म होने चाहिए और आपसी ईगो को छोड़कर केवल और केवल एक टारगेट पर फिक्स करना चाहिए स्कूल आवंटन, तभी मामला जल्द से जल्द सॉर्ट आउट हो सकता है। अदरवाइज आपको बता दें, आधे अधूरे मन से अगर आप प्रयास करते रहेंगे तो इसी तरीके से आपको एक लंबा संघर्ष और प्रयास करते रहेंगे, नतीजा शून्य ही रहेगा। इसलिए बेहतर है अभी भी समय है, जाग जाएं सभी लोग, तभी ज्यादा बेहतर होगा। तो ये महत्वपूर्ण अपडेट निकलकर सामने आ रही थी जिसको हमने आप सभी के साथ डिस्कस किया। उम्मीद करते हैं जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें आगे की लेटेस्ट अपडेट के लिए। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।